Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हलीमा सादिया आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आप TAG TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डोनेट के बटन को क्लिक करके हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। आज के शो में बातचीत होगी पाकिस्तान में होने वाली नाम नहाद आईनी तरामीम पर, भारत के जम्मू कश्मीर में होने वाले इलेक्शंस के हवाले से कि ये इलेक्शंस जम्मू कश्मीर को किस सिमत लेकर जाएंगे, Trump को एक और मुमकिन टारगेट किलिंग का निशाना बनाने की खबरों के हवाले से, इसके साथ साथ हम नज़र डालेंगे यूरोप में migrants को रोकने की कार्रवाइयों पर और आखिर में Canada की पॉलिटिक्स का भी जायज़ा लेंगे। तो चलिए बातचीत का आगाज़ करते हैं पाकिस्तान में होने वाली नाम नहाद आईनी तरामीम की कोशिशों के हवाले से। पाकिस्तान प्रेस की खबरों से तो यूँ लगता है कि पाकिस्तान के आम शहरी को भी अंदाज़ा है कि पाकिस्तान की सरकार ये आईनी तरामीम क्यों करना चाहती है। तो क्या पाकिस्तानी सरकार ये आईनी तरामीम करने में कामयाब हो जाएगी? अगर नहीं तो क्या रुकावटें होंगी? आप इस सारे मामले को किस तरह देखते हैं?
देखिए, पाकिस्तान में जो इस वक्त आईनी तरामीम के हवाले से ख़बरें चल रही हैं वो बड़ी हैरत अंगेज़ हैं। आम तौर पर हमने माजी में देखा कहीं पर भी अगर इस तरह की पॉलिटिकल मैनूवरिंग हो तो वो सीक्रेट अंदाज के साथ होती है, लेकिन लगता यह है कि पाकिस्तान के हर आम शहरी को, जैसा कि आपने कहा, मुकम्मल अंदाज़ा है कि सरकार क्यों आईनी तरमीम करना चाहती है। ज़ाहिर है सरकार का बुनियादी तौर पर मकसद अपनी पावर होल्ड को बढ़ाना है, क्योंकि वो अपने आप को कमज़ोर समझती है in the face of Pakistani जजेस। तो आईनी तरामीम में ज़्यादा बड़ा टारगेट जो है वो पाकिस्तान की अदलिया के हवाले से है और इस बात का अंदाज़ा ना सिर्फ हुकूमत में शामिल तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को है बल्कि अपोजिशन में बैठी हुई पीटीआई को भी है और पीटीआई के हामी लोगों को भी है और अवाम उनके साथ है, मतलब अक्सरियत अवाम की, तो उनको भी है। तो कोई सीक्रेट नहीं है। अब साफ नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान की ये जो सरकार है ये पाकिस्तान की आर्मी यानी इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे अपने हाथ मजबूत करना चाहती है ताकि आईनी तरमीम अदलिया के हवाले से इस तरह की हो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ख़ास तौर पर जजों की तादाद बढ़ाई जा सके, जो गालिबन इस वक्त सत्रह है, तेईस करना चाह रहे हैं। उनकी ये कोशिश है सरकार की कि उनके हामी जजेस आएँ ताकि आइंदा जो बेंचेस बने वो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक बने। और फिर इसके साथ साथ गालिबन सिक्सटी फाइव ईयर्स की वो है रिटायरमेंट की एज सुप्रीम कोर्ट के जजों की, उसको शायद सिक्सटी एट करना चाहते हैं ताकि इस वक्त के जो चीफ जस्टिस हैं उनको भी एक्सटेंशन मिले तीन साल की।
और बाकी जजों को भी मिले, क्योंकि इस वक्त के जो चीफ जस्टिस हैं काजी फ़ाइज़ ईसा, वो पाकिस्तान आर्मी की मंशा के मुताबिक और पाकिस्तान की ये जो सिटिंग सरकार है उनकी मंशा के मुताबिक फ़ैसले करने को तैयार या आमादा नज़र आते हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि ये जो इस सेटअप के बारे में अगर फेवरेबल फ़ैसले होंगे तो वो उनके भी हक में हैं और मुल्क के भी हक में हैं, वो ऐसा समझते हैं।
तो आपसे मेरा ये यहाँ पे ये सवाल बनता है कि क्या पॉलिटिकल प्रोसेस और डेमोक्रेसी के लिए ठीक है, ये बज़ाहिर बहुत ओपन और बहुत आ, मुश्किल फ़ैसले हैं जो हो रहे हैं और बाइस भी लगते हैं, लेकिन बाइसेस के साथ लगते हैं, लेकिन क्या आप ये नहीं समझते कि बाज़ औक़ात मुश्किल फ़ैसले डेमोक्रेटिक प्रोसेस को जारी रखने या मुल्क की आ, कुछ सिचुएशंस को संभालने के लिए ज़रूरी होते हैं?
देखिए, फ़ैसले ये जो हैं ये मफादात की बुनियाद पर हैं। ये किसी सूरत पे भी ऐसे फ़ैसले नहीं हैं जिनको हम असूलों की बुनियाद पर कराते हैं। और ये सिर्फ इस वक्त की सिटिंग सरकार का मसला नहीं है, ये जो भी पाकिस्तान में सिटिंग सरकार आती है वो आर्मी के कहने पे जो उनके इंटरेस्ट में होता है, जो आर्मी के इंटरेस्ट में होता है, वो ऐसे फ़ैसले करते हैं। माजी में हमने ये देखा था कि आर्मी आम तौर पर जो सरकार होती है उसको टॉपल डाउन करने के लिए आ, कुछ इस तरह की हरकतें अदलिया के साथ मिलकर करती है पाकिस्तान में। इस बार वो पाकिस्तान की सिटिंग सरकार के साथ मिलके अपोजिशन को रोकने यानी पीटीआई को रोकने के लिए ये हरकतें कर रहे हैं। ऐसा बहुत कम होता था। तो ये सिचुएशन है और अब इमरान खान और उनकी पार्टी ललकार रहे हैं इस सरकार को भी, आर्मी को भी, और वो ये कह रहे हैं कि ख़बरदार आप कोई ऐसी आइनी तरामीम ना कीजिए जिससे मुल्क को ख़तरा हो। अब वहाँ पे तो हर कोई मुल्क को ख़तरा ही करार देता है। बुनियादी तौर पर तो इन सब की अपनी पावर की जंग है। तो जो आपने बुनियादी तौर पर पूछा कि क्या जब पाकिस्तान का हर आम शहरी या दूसरे लफ्ज़ों में बच्चा बच्चा जानता है कि ये आइनी तरामीम क्या होने जा रही हैं और क्यों होने होने जा रही हैं, तो फिर इसके लिए क्यों कोशिश की जा रही है? इसलिए कोशिश की जा रही है कि इस वक्त की सरकार के हाथ बंधे हुए हैं। वो चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा पावर उनके पास आए। उनके पास पावर आने से मुराद ये कि आर्मी के पास पावर जाएगी और अपोजिशन और इमरान खान पे शिकंजा कसा जाएगा। ये लड़ाई चल रही है दो सालों से, जब से इमरान खान की सरकार गई है। तो इमरान खान की सरकार के हमायती पाकिस्तान आर्मी में अभी भी मौजूद है, पहले ज़्यादा मौजूद थे, अभी भी मौजूद हैं, सिस्टम में मौजूद हैं, जजेस मौजूद हैं। और दूसरी तरफ जो आर्मी की लीडरशिप है।
उनके जो हमायती हैं, चाहे वो सरकार के लोग हों, पॉलिटिकल सरकार के लोग हों या सिस्टम में लोग हों, उन दोनों ग्रोहों की आपस में ये लड़ाई चल चल रही है। और मैं दूसरे लफ्ज़ों में ये कहूँगा, ये बहुत पुरानी लड़ाई है पाकिस्तान में, मतलब जब से इमरान खान इक़्तिदार में आए थे, ख़ास तौर पर तब से। और ये बुनियादी तौर पर लड़ाई चाइना और अमेरिका की है। इमरान खान अमेरिका को बुरा भला तो कहते हैं, मगर इमरान खान अमेरिका और वेस्ट के मफाद में काम कर रहे हैं। जो दूसरा ग्रुप है वो भी वेस्ट के ख़िलाफ़ नहीं है, मगर वो चाइना की जेब में ज़्यादा है। तो ये जो दोनों ग्रोहों की लड़ाई है, इंटरनेशनल लड़ाई भी है और इनकी आपस की अंदर की लड़ाई भी है।
चलिए, तो फिर अब सवाल ये उठता है कि क्या पाकिस्तान की रियासत हमेशा की तरह खुद को भी और अवाम को भी इन्हीं मसाइल में उलझाए रखेगी या कुछ बेहतरी होगी?
बेहतरी का कोई इम्कान नहीं है। वह बिल्कुल हमेशा की तरह पाकिस्तान में पावर स्ट्रगल, पावर जो ये जो हंगर है, इसकी इसी तरह जंग चलती रहेगी। इसका फ़ायदा बाहर की ताकतें भी उठाएंगी और ख़ुद भी उनके जो स्टेक होल्डर हैं पाकिस्तान में, ख़ुद भी उनके मफाद में है कि वो इस जंग में उलझे रहें। और जैसा मैंने अभी पीछे कहा, कहीं तो ये इंटरनेशनल लेवल की लड़ाई है और कहीं ये इनकी आपस की पावर पॉलिटिक्स है, जिसमें आर्मी के दो बड़े गिरोह जो हैं एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं और पॉलिटिशियंस भी इसी तरह बटे हुए हैं जिस तरह आर्मी के गिरोह बटे हुए हैं। तो ये हमेशा से इसी तरह चल रहा है पाकिस्तान में। मतलब पहले पाकिस्तान में बिल्कुल एज इट इज़ नहीं होता था, मगर पावर पॉलिटिक्स तो हमेशा रही है, वो पूरी दुनिया में होती है, मगर पाकिस्तान में इस तरह की पावर पॉलिटिक्स हमेशा से रही और अब और संगीन नौइयत की बढ़ गई है, जिसका फ़ायदा अवाम को नहीं होता। अवाम भी कंफ्यूज रहते हैं, ख़ुद पॉलिटिशियंस भी कंफ्यूज रहते हैं, इवन आर्मी जो ये लड़ाई लड़ रही है, जिनको पता भी है कि ये क्यों लड़ाई लड़ी जा रही है, वो भी कंफ्यूज रहते हैं। तो इस सारी जो रसाकशी है, इस सारी रसाकशी का फ़ायदा अल्टीमेटली किसी को नहीं होता। बस ये ऐसे ही उन्होंने एक बैटल फील्ड बनाई हुई है और उस बैटल फील्ड में हर शख्स बिज़ी है और जो मुल्क है उसका बेड़ा गर्क होता जा रहा है और माइंड सेट जो लोगों का है वो भी बस तबाहकुन है।
चलिए अब आते हैं भारत की तरफ। भारत के जम्मू कश्मीर में रियासती इलेक्शंस 18 सितंबर से पहली अक्टूबर तक चलेंगे। कश्मीरी अवाम में इन इलेक्शंस के लिए काफ़ी जोश व जज्बा देखने को मिल रहा है। आप इसकी क्या वजह समझते हैं?
देखिए, ग़ालिबन को दस साल बाद जम्मू कश्मीर में लेजिस्लेटिव असम्बली का ये इलेक्शन हो रहा है। करीब पाँच साल पहले आर्टिकल 370 35 ए को रिवोक किया गया था। उससे भी करीब कोई चार पाँच साल पहले जब महबूबा मुफ्ती की और बीजेपी की जो कोलिशन सरकार थी वो ख़त्म हुई थी। तो ये कोई नौ दस साल का अरसा है जब से इलेक्शन नहीं हुए। तो नेचुरल है कि भारत में हर जगह इलेक्शन होते हैं। अब भी भारत में फेडरल इलेक्शन जो है जम्मू कश्मीर में भी हुए हैं, 2019 में भी हुए थे, 2024 में भी हुए थे, मगर वो चूँकि फेडरल लेवल के थे उसमें भी काफ़ी जोश जज्बा था। मगर ये चूँकि जम्मू कश्मीर की लेजिस्लेटिव असम्बली के इलेक्शन है तो ये बराह रास्त अवाम के मसाइल और वसाइल के साथ, दोनों के साथ जुड़े हुए हैं, तो इसलिए बहुत एक्साइटमेंट है। जम्मू कश्मीर बदल गया है 2019 5 अगस्त की एब्रोगेशन आर्टिकल 370 35 ए के बाद बहुत बदल गया है। मगर जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, वो बुनियादी तौर पर वही हैं, चाहे अब्दुल्ला फैमिली की पार्टियां हों, चाहे महबूबा मुफ्ती की पार्टी हो, चाहे ये सजाद लोन उनकी पार्टी हो, फिर नेशनल कांग्रेस राहुल गांधी की पार्टी के लोग हैं, फिर बीजेपी का स्ट्रांग होल्ड जम्मू के इलाकों में ज़्यादा है। तो सिचुएशन काफ़ी इंटरेस्टिंग है वहाँ पे। अब जैसा मैंने कहा हालात बदल गए हैं, जो बड़ी पार्टियां हैं वो वही पुरानी हैं। अब उन पुरानी पार्टियों के क्या माइंडसेट बदले हैं या नहीं बदले, हमें जो यहाँ बैठ के Canada में नज़र आता है जब हम उनको बारीक बीनी से उनका मुतालिया करते हैं, तो पार्टियों के कुछ माइंडसेट बदले भी हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं बदले। उनको अंदाज़ा हो गया है कि 370 35 ए का वापस आना मुमकिन नहीं है। कहने को तो वो कहते हैं शेख अब्दुल्ला की फैमिली के जो पॉलिटिशियंस हैं, उनका बेटा हो, उनका पोता हो, उमर फारूक हो या फारूक अब्दुल्ला हो या और उनकी जो लीडरशिप है, वो कहने को तो कहते हैं जी हम चाहते हैं कि 370 वापस आ जाए, मगर उनको अंदाज़ा है कि सेंटर की सरकार और सेंटर की ब्यूरोक्रेसी और लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे हरगिज़ 370 को वापस आना देखना नहीं चाहते। तो इसलिए वो भी मेरा ख्याल है, लगता यही है कि इस पे कंप्रोमाइज़ कर चुके हैं कि ठीक है।
और ग्राउंड पॉलिटिकल रियलिटीज़ भी एवोल्यूट होती हैं, चेंज होती हैं उसके साथ।
जी वो भी चेंज होती हैं, मगर पार्टियां वही हैं। फिर वो पुरानी बातें भी करते हैं, नई बातें भी कर रहे हैं। पहले जो 10 साल पहले जो लेजिस्लेटिव असम्बली के इलेक्शन होते रहे हैं, उसमें पाकिस्तान की जो प्रो पार्टियां हैं वो भी काफ़ी प्रोमिनेंट होती थी। इस वक्त वो प्रो पार्टियां कोई प्रोमिनेंट नहीं है। ये जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है अब्दुल्ला फैमिली की और महबूबा मुफ्ती की पार्टियां जो हैं, ये पहले ज़्यादा खेला करती थी, कुछ पाकिस्तान की तरफ, कुछ हिंदुस्तान की तरफ, अगरचे ये अपने आप को प्रो भारत ही कहलवाती थी। अब ये ज़रा माइंड सेट के एतबार से इनको पता चल गया कि अभी पाकिस्तान के इतने बुरे हालात हैं और फिर पाकिस्तान के साथ अब कोई मिलने के इम्कानात भी नहीं रहे, अब वहाँ की पॉलिटिकल क्राइसिस भी, जियो पॉलिटिक्स भी बदल गई।
पॉलिटिकल क्राइसिस बहुत ज़्यादा है ना।
तो इस सारी सूरत हाल में वो अब इस बात पे तो रजामंद हैं कि चलिए कोई बात नहीं, हम भारत के साथ ही रहेंगे। आ, लेकिन जो माइंड सेट है इस वजह से बदला है। और भी जैसे सजाद लोन है या जो इस तरह के लोग जो थोड़े से आ, मतलब प्रो सेपरेटिस्ट थोड़े से कभी हुआ करते थे, अब वो भी लगता है उनका माइंडसेट बदल गया। तो कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि जम्मू कश्मीर के हालात बदल गए हैं, पार्टियाँ वही हैं, उनकी पॉलिटिक्स कुछ पुराने अंदाज की है, कुछ नए अंदाज की है। इन नौ दस सालों में कुछ नई पार्टियां भी वहाँ पे बनी, मगर वो पार्टियां अभी तक अपना पॉलिटिकल कैपिटल नहीं बना सकी कोई बड़े लेवल पे, तो इसलिए वो सामने नहीं आ पा रही। तो आपका बुनियादी सवाल ये कि किस समत जो जाएंगे वो हम थोड़ा सा और आगे जाकर डिस्कस करेंगे, लेकिन इस जोश व जज्बा की जो बुनियादी वजह एक और भी है, जो ख़ास तौर पर कश्मीर वैली में आ, मुसलमानों की काफ़ी बड़ी तादाद है, वो बेचारे कंफ्यूज हैं कि कहाँ जाएंगे, क्या वो अपने सेपरेटिस्ट आइडिया की तरफ रहेंगे या अब।
मैं मैं आपसे यही सवाल करने वाली थी कि फिर इसकी सिमत का क्या, क्या किसी नई, किसी पॉजिटिव नई सिमत का की तरफ जाने का, प्रोसेस की तरफ जाने का इम्कान है, या कि ये किसी वही घिसी पिटी एक वो लेके उसको लंबा करते जाना है?
जी जी मेरा ख्याल है दोनों सूरतें नहीं हैं, ना तो अभी कोई घिसी पिटी समत वाली बात है और ना ही किसी नई प्रोग्रेसिव समत वाली बात है, इसलिए कि नौ दस सालों के ब्रेक के बाद इलेक्शंस हो रहे हैं और जो इस्लामिक ज़हन की पार्टियां हैं, पहले वो प्रो पाकिस्तान या सेपरेटिस्ट होती थी, अब वो उतनी प्रो पाकिस्तान या सेपरेटिस्ट भी नहीं रही, क्योंकि उनको ये अंदाज़ा है कि भाई हमने पाकिस्तान के साथ मिल के क्या लेना है। इस सारी सूरत हाल में वो अब ये सोच रहे हैं कि भाई ठीक है, हमारी इस्लामिक आइडेंटिटी है, ख़ास तौर पर कश्मीर की वैली के जो पार्टियां हैं उनके और उनके कैंडिडेट्स, तो वो बस अब इस्लामिक कार्ड खेलेंगे, पाकिस्तानी कार्ड शायद कम खेलेंगे। तो इस सारी सूरत हाल में फिर जो समत बनेगी, क्या ये कश्मीर को किसी नई समत लेकर चलेंगे? नहीं, अभी ये इलेक्शन नौ दस साल बाद हो रहे हैं, तो एक जो भी इसके रिजल्ट्स आएंगे, मिले जुले रिजल्ट्स आएंगे जो मुझे दिखता है, उन रिजल्ट्स के बाद फिर सेंटर के साथ इनकी क्या नेगोशिएशंस होती हैं, जो भी ये पार्टियां जीतेंगी, किस तरह की ये कोलिशन गवर्नमेंट बनाएगी, उन सब बुनियादों पे फिर ये एक आर्जी समत बनेगी। और ऐसा कुछ नहीं है कि कोई एक मुस्तकिल समत बनेगी, एक आर्जी समत बनेगी और उस आर्जी सिमत की जो बुनियाद होगी वो फिर आगे जाके किसी अगले इलेक्शन में कोई देर पा किस्म की बुनियादें फराहम करेंगे।
चलिए अब हम आते हैं अपने हम हमसाया मुल्क अमेरिका की तरफ। इतवार के रोज़ अमरीकी हुकाम ने एक अमरीकी शहरी को गिरफ़्तार किया जिस पर शक है कि वो सदर Trump पर कातलाना हमले के लिए फ्लोरिडा में उनके गोल्फ क्लब में छुपा हुआ था। आप इस पे कैसे तबसरा करेंगे?
देखिए, ये इस एतवार को ख़बर आई कि सदर Trump पर एक एलेज्ड असैसिनेशन प्लॉट किसी शख्स ने बनाया और वो छुपा हुआ था उनके गोल्फ क्लब के बुशेस में। अब जो ख़बरें आई उनके मुताबिक ये था कि उसने अपनी राइफ़ल कहीं निकाली तो सीक्रेट सर्विस जो है अमेरिका की, जो सबसे बड़ी सिक्योरिटी की सर्विस है, जो बहुत हाई प्रोफाइल लोगों की सिक्योरिटी करती है, तो वो उन्होंने वो राइफ़ल की वो नाल देखी तो उन्होंने उस शख्स का पीछा किया, वो भाग गया वहाँ से और गालिबन 40-45 मील के फासले पे जाके उसको गिरफ़्तार कर लिया गया। अब ये तो थी पहली खबर जो संडे को आई। उसके बाद दूसरी खबर ये आई, गिरफ़्तार होने के बाद उसको कोर्ट में पेश किया गया तो उस पर चार्जेस सदर Trump पे आ, कोई टारगेट किलिंग के हवाले से अभी तक नहीं लगे या इल्ज़ाम नहीं लगाया एफ आई ए ने या जो भी लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे अमेरिका के, उन्होंने ये लगाया कि इसके पास पता नहीं इलीगल कोई असला निकला है, वेपन्स उसके कब्ज़े से निकले हैं।
वेपन।
अब ये है कि अभी जुलाई में सदर Trump पे पेंसिल्वेनिया में एक कातलाना हमला हुआ था जिसमें वो बाल बाल बचे, उनका कान जो है वो शदीद ज़ख्मी हुआ। तो उसके बाद ये दूसरा उन पे जो कहा जा रहा है वो तो कंफर्म था। अब अब ये इतलात आ रही है कि ये एक ये भी एक अलेज्ड असैसिनेशन प्लॉट था, लेकिन जब वो कोर्ट में पेश हुआ है शख्स, वो अमरीकी शहरी है रायन, तो उस पर ये वाले चार्जेस नहीं लगाए लॉ इन्फोर्समेंट ने कि ये सदर Trump पे कातलाना हमला करने आया था। अलबत्ता उसके जो जो उसका सोशल मीडिया है या उसके बारे में जो प्रोफाइल खबरें हैं वो सामने आई हैं कि वो कई किस्म के छोटे मोटे जराइम में मुलव्वस रहा। उस शख्स का नाम रायन बताया जाता है। और फिर एक अहम ख़बर ये थी कि उसने सदर Trump को वोट भी 2016 में दिया था, मगर 2020 में उसने सदर Trump की मुखालफत की थी एक शहरी होने के नाते, और उसने डेमोक्रेट्स के लोगों को थोड़ा बहुत चंदा भी दिया था। और फिर ये भी इतलात आई हैं कि वो यूक्रेन का बहुत शदीद हामी है, वो यूक्रेन जंग लड़ने के लिए गया भी था। उसकी उम्र कोई छप्पन साल 56 इयर्स बताई जाती है। और वो सदर Trump के इसलिए भी ज़्यादा ख़िलाफ़ हो गया कि चूँकि सदर Trump यूक्रेन के कोई ज़्यादा हक में नहीं है। तो इस तरह की खबरें आ रही हैं, यानी उस शख्स का एक अच्छा खासा पॉलिटिकल प्रोफाइल सामने आया है। है वो आम शहरी, लेकिन वो हाँ वो पॉलिटिकल अपने ख्यालात, स्ट्रॉन्ग ख्यालात रखता है।
एक्टिविस्ट टाइप प्रोफाइल बनता है।
अब उसकी नेक्स्ट पेशी नेक्स्ट मंडे को है गालिबन, लेकिन इस पेशी में इस मंडे को जब वो पेश हुआ है, यानी अपनी गिरफ्तारी के अगले रोज़, तो उस पर ये चार्जेस नहीं लगाए लॉ इन्फोर्समेंट ने कि ये सदर Trump पे कातिलाना हमला करना चाहता था। और ये भी कंफर्म नहीं है कि क्या उसके पास कोई असला वहाँ फ्लोरिडा में जब वो छुपा हुआ था बुशेस के पीछे था भी या नहीं था। ये भी अब ये खबर जो है ना कंफ्यूज सी हो गई है।
हम्म।
तो बहरहाल इस पर इंटरेस्टिंग बातचीत चल रही है।
तो चलिए आते हैं अब अमेरिकन इलेक्शंस करीब आ रहे हैं, इस वक्त आपको सूरत हाल किस तरफ जाती नज़र आ रही है?
देखिए, सूरत हाल अमरीकी इलेक्शन जैसे जैसे करीब आ रहे हैं, चार नवंबर को इलेक्शंस का दिन होगा, अर्ली पोलिंग कहीं कहीं तो शुरू भी हो चुकी है, आ, लेकिन जो भी सूरत हाल हमें आज से दो तीन महीने पहले नज़र आ रही थी, यानी वही पोलराइज सूरत हाल, डिवाइडेड, वही अब नज़र आ रही है। कभी सदर Trump का पलड़ा एक दो परसेंट भारी हो जाता है, कभी कमला हैरिस के एक दो परसेंट बढ़ जाते हैं। आ, अभी पिछले हफ्ते डिबेट भी हुई थी इन, इनकी, जी उनकी डिबेट भी हुई थी।
हाँ, मैं इसी तरफ आ रही थी।
उस डिबेट के बाद लगा कि कमला हैरिस के एक दो परसेंट जो है पलड़ा भारी हुआ है। फिर कोई इस सैटरडे को खबर आई कि सदर Trump का पलड़ा कोई एक परसेंट भारी है। तो मतलब यह है कि ये बहुत ही टाइट मुकाबला है एज यूजुअल, जैसा कि बाइडन और सदर Trump का हुआ था, इसी तरह ये कमला हैरिस और Trump का मुकाबला होगा। तो सूरत हाल ये है कि अमेरिका के ये इलेक्शंस गुज़श्ता इलेक्शंस की तरह काफ़ी पोलराइज्ड हैं, काफ़ी नेक टू नेक हैं। ये कहना आज भी मुश्किल है कि कौन जीतेगा। अगरचे एज ऑफ टुडे जब हम ये शो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो सदर Trump का कोई आधा परसेंट एक परसेंट पलड़ा भारी है, लेकिन ये बहुत मुश्किल है कहना कि कौन जीतेगा, क्योंकि ये तो सारे अमेरिका के लोग मानते हैं कि कुछ रियासतें प्योरली रिपब्लिकन रियासतें हैं, कुछ रियासतें डेमोक्रेट्स के लिए हैं, सिर्फ कोई सात आठ रियासतें हैं जो स्विंग स्टेट्स हैं। उन्हीं में जो फैसला होगा उस फैसले की बुनियाद पर ही अमेरिका का नेक्स्ट सदर कौन बनता है उसका दारोमदार उस फैसले पे है।
चलिए इसी से रिलेटेड एक सवाल है कि यूरोप के बहुत सारे ममालिक इमिग्रेंट्स को रोकने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। खुली immigration के फ़ौरन बाद यूरोप की काया क्यों पलटती है?
देखिए, यूरोप में खुली immigration रही गुज़श्ता आठ दस वर्षों में, इसमें कोई शक वाली बात नहीं। जर्मनी ने असाइलम सीकर्स को, फ्रांस ने काफ़ी कबूल किया, सिर्फ इंग्लैंड ने कबूल नहीं किया था चूँकि इंग्लैंड में आ, सरकार थी कंजर्वेटिव्स की।
जर्मनी में भी लिबरल्स रहे। फ्रांस में राइट, सेंटर राइट के लोग थे, वो थोड़े रिलेक्टेंट रहे, मगर फिर भी immigration वहाँ पे चलते रहे। इटली इनको रेजिस्ट करता रहा, क्योंकि इटली एक बॉर्डर है, समुद्री बॉर्डर, जहाँ से ये अफ्रीका से लोग, लिबिया से, अलजायर से इटली और स्पेन आते थे और ज़्यादातर इटली से। और फिर ईस्टर्न यूरोप की कुछ सरहदें, बेलारूस और ये सारे इस पे थोड़े लीनियंट थे या इनके पॉलिटिकल मोटिव्स थे कि हम इमिग्रेंट्स को किसी तरह से, बेलारूस का ये रहा कि हम यूरोपियन यूनियन में घुसाएं ताकि यूरोपियन यूनियन के मसाइल ख़राब हों। अब जर्मनी की अभी भी लेफ़्ट लीन की सरकार है सेंटर में, मगर जर्मनी की अभी दो रियासतों में फार राइट की जो है पार्टियाँ, एक पार्टी है वो काफ़ी उसने अपना इन रोड दिखाया है। एक पार्टी में, एक स्टेट में तो वो अक्सरियत में कामयाब हुए हैं और दूसरी स्टेट में वो दूसरे नंबर पे आए हैं। तो अब जर्मनी की लेफ़्ट की सरकार को भी ख़तरा है कि भाई हमारे वोट्स ख़राब होंगे अगले साल जो जर्मनी के फेडरल इलेक्शन होने हैं उसमें वो इसके ख़िलाफ़ जाना चाह रहे हैं। अब यूरोप की इंटरेस्टिंगली लेफ़्ट की पार्टियां भी और राइट की पार्टियां भी इमिग्रेंट्स के ख़िलाफ़ हैं।
क्या इसकी रीज़न ये नहीं कि इलेक्शंस जब होते हैं तो जो माइनॉरिटीज़, ख़ास तौर पर इमिग्रेंट माइनॉरिटीज़ जो हैं, वो बहुत उनका बहुत डिसाइसिव रोल होता है इसमें?
देखिए, इमिग्रेंट माइनॉरिटीज़ अगर तो वो हों जो जिनके पास लीगल स्टेटस हो, फिर तो फ़ायदा होता है। लेकिन जो नए असाइलम सीकर्स आ रहे हैं या जो नए इमिग्रेंट्स आ रहे हैं वो तो इलेक्शन पे कोई असरअंदाज नहीं हो सकते, वो तो वोट डाल नहीं सकते, वो तो बोझ होते हैं। लेकिन ये था कि जो जो लोग नए आते हैं असाइलम सीकर्स, तो उनकी आने की खुशी में जो सेटलर इमिग्रेंट सॉर्ट ऑफ होते हैं, जिनके पास वोट डालने का हक होता है, तो वो उनको सिंपथीज शो करते हुए, क्योंकि वो हक में होते हैं कि हमारे रिश्तेदार, हम जैसे लोग आ जाएं। और फ्रैंकली यूरोप में सबसे बड़ा मसला मुसलमान इमिग्रेंट्स का है, चाहे वो अल्जीरिया से आते हों, चाहे मिडल ईस्ट से आते हों, चाहे अफ़गानिस्तान से, चाहे थोड़े बहुत पाकिस्तान से, तो इनका ज़्यादा मसला है। ये अब यूरोपियन समाजों में इनके ख़िलाफ़ एक बाकायदा पॉलिटिकल मूवमेंट शुरू हो चुकी है। इसीलिए फार राइट का राइज़ हुआ है फ्रांस में भी, फार राइट का राइज़ हुआ है जर्मनी में भी, इटली में भी, और पुर्तगाल में भी हो रहा है, स्पेन में भी हो रहा है। अगरचे ये इंग्लैंड में फार राइट या कंजर्वेटिव पार्टी हार गई थी, क्योंकि ये कोई नौ दस या शायद इससे ज़्यादा साल इख्तदार में रहे थे, तो वहाँ पे अब लेबर पार्टी आई है। मगर जैसा मैंने कहा कि अब यूरोप में लेफ़्ट की पार्टियाँ भी और राइट की पार्टियाँ भी अब इमिग्रेंट्स को रोकने की कोशिश इसलिए कर रहे हैं कि उनके देशों में जो उनकी आवाम है वो इमिग्रेंट्स के बहुत ख़िलाफ़ हो गए हैं। एक तो कल्चरल क्लैशेस की वजह से, दूसरा वहाँ पे होमलेस बढ़ता चला जा रहा है। अब वो नए असाइलम सीकर्स को कहाँ घर देंगे जब जो उनके अपने लोग हैं।
इकोनॉमिक, ग्लोबल इकोनॉमिक सिचुएशन भी कुछ इस तरह की है कि
ग्लोबल इकोनॉमिक सिचुएशन से ज़्यादा यूरोप की अपनी इकोनॉमिक सिचुएशन, वो इस पे बहुत बोझ है, बहुत टेंशन्स पाई जाती है। अभी हमने इंग्लैंड में अगर चाहिए लेबर पार्टी की हुकूमत आई है, लेफ्ट की पार्टी है, तो इनकी हुकूमत आने के बाद वहाँ पे बहुत दंगे हुए हैं। जैसे वो एक शहर में तीन बच्चियों को किसी लड़के ने मार दिया था, तो उसके बारे में अफवाह फैली कि ये मुसलमान लड़का था, हालांकि वो मुसलमान लड़का नहीं था, मगर वो लोगों के अंदर इतना गुस्सा पाया जाता है कि लोग बाहर निकल आए। अब गवर्नमेंट ने लोगों को वो जो जिनको फार राइट के कहा जाता है उनको रोक तो दिया है, मगर वो लोग अवाम का अच्छा खासा हिस्सा है। तो अब यूरोप में तकरीबन सभी मुल्कों में, ख़ासतौर पर सेंट्रल यूरोप और नॉर्थ यूरोप के जो मुल्क हैं जहाँ पे इमिग्रेंट ज़्यादा होते थे, अब ये जो बाल्टिक स्टेट्स हैं या या बाल्कान की रियासतें, यहाँ पे तो मुस्लिम इमिग्रेंट्स को वैसे ही कम आने दिया जाता है, सवाए अल्बेनिया और इस तरह के जो मुल्क हैं जो तुर्की के साथ लगे हैं, वो तो वहाँ तो आ जाते हैं। तो अब यूरोप में एक बहुत रिएक्शन, शदीद रिएक्शन, नीदरलैंड, हाँ, नीदरलैंड हो, बेल्जियम हो, जर्मनी हो, फ्रांस हो, कोई आप यूरोप का सेंट्रल यूरोप या नॉर्दर्न यूरोप का मुल्क उठा के देख लीजिए, वो बिल्कुल एक्सेप्टेंस नहीं रही असाइलम सीकर्स के लिए, चूँकि कल्चरल क्लैशेस हैं, अपॉर्चुनिटीज़ का मसला है, एसिमिलेशन मुश्किल है।
हाँ, मैं यही कहने वाली थी कि एक्शन रिएक्शन की पॉलिटिक्स जो है, एसिमिलेशन मुश्किल हो गई है।
अब वो चूँकि उन्होंने देख लिया मिलियंस एंड मिलियंस मुसलमान इमिग्रेंट्स को जगह दे दी, मगर वो कई तो वहाँ पे चालीस चालीस पचास पचास सालों से रह रहे हैं, मगर वो उन मुआशरों का हिस्सा ही नहीं बन पा रहे। तो वो बहुत शदीद गुस्सा पाया जाता है और ये रिएक्शन बढ़ेगा आने वाले दिनों में, ये और रिएक्शन बढ़ेगा। और सरकारें, यूरोप की सरकारें इसीलिए चाह रही हैं कि भाई एक तो हम ये नए असाइलम सीकर्स और इमिग्रेंट्स को एक्सेप्ट करके अपने ख़जाने पे बोझ बनेंगे, दूसरा उनको ये लग रहा है कि हमारे यहाँ टेंशन्स बढ़ेंगे।
चलिए अब Canada की तरफ आते हैं कि यूरोप के साथ साथ ये फ़िज़ा हमें Canada में भी साफ नज़र आती है, इस पर कुछ थोड़ा सा रोशनी डालिए।
जिस तरह यूरोप में खुली immigration की पॉलिसी रही, इसी तरह Canada में भी खुली immigration की पॉलिसी रही।
Canada भी बुनियादी तौर पर यूरोपियन नजाद लोगों का बनाया हुआ ये जो आज का मॉडर्न देश है वो उनका सिस्टम उन, उनका बनाया हुआ है। तो उन्होंने भी बहुत खुले दिल से गुज़िश्ता दस सालों में ख़ास तौर पर जब से जस्टिन ट्रूडो की सरकार चली आ रही है अभी भी वो सरकार में है खुली छूट दी इमिग्रेंट्स को असाइलम सीकर हो इमिग्रेंट हो स्टूडेंट हो उनका आओ आओ। तो अब वो देखिए इन दस सालों में कोई मेरा ख्याल है रफली तीन से चार मिलियन लोग आ गए हैं। अब हाउसिंग प्राइसेस जो है वो आसमान को छू रही है। इसलिए कि अगर तीन चार मिलियन लोग नौ दस सालों में आए हैं उनके लिए घर तो उस रफ्तार से बने नहीं है। अच्छा नौकरियां भी उस रफ्तार से नहीं है। तो गवर्नमेंट की कोई ऐसी पॉलिसी नहीं थी। अच्छा यहाँ पे तो ये तक हुआ Canada में तो मेरा ख्याल है यूरोप से भी ज़्यादा रिडिकुलस हद तक चीज़ें हुई हैं। यहाँ पे इवन मैंने देखा कि जो विजिटर्स भी हैं उन्होंने भी पॉलिटिकल पार्टी की नॉमिनेशन में अपना कोई ना कोई हिस्सा डाला है। यानी अनबिलीवेबल हाँ दोनों तरह से दोनों तरह से वो बल बल्कि मुझे तो यहाँ तक कई नॉमिनेशन के जो कैंडिडेट हैं पार्टियों के उन्होंने यहाँ तक कहा जी कि कोई स्टूडेंट हो जिसके पास Canada का वो ड्राइविंग लाइसेंस हो वो बस दे दें हम उसका वोट वो मैनेज कर लेंगे तो वो हमें वोट दे दें।
डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस खुद ही कर
मतलब अनबिलीवेबल। अब Canada में इस हद तक गया यानी पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस भी हुआ इकोनॉमिक क्राइसिस भी आया हाउसिंग क्राइसिस भी आया जॉब मार्केट भी बुरी तरह तबाह हुई। तो अब कहीं जाके Canada की इस सरकार को ट्रूडो सरकार को होश आई है। अच्छा अब इन्होंने एक्शन लेना शुरू किया और उन्होंने कहा जी कि ये जो टेम्परेरी वर्क परमिट को हम रिन्यू नहीं करेंगे हम जो जो स्टूडेंट्स आए हुए हैं इनको immigration अब इतनी सहूलत से नहीं देंगे बहुत सख्तियाँ की हैं। यहाँ की जो कंजर्वेटिव पार्टी है वो आज भी इस तरह की खुली immigration की पॉलिसी के ख़िलाफ़ नहीं जा रही वो अपने वोट लूज़ नहीं करना चाह रही।
हम्म।
अच्छा सिर्फ एक ही पार्टी है जो सबसे ज़्यादा बोल रही है वो है मैक्सिम बर्नियर की पार्टी पीपीसी। लेकिन मैक्सिम बर्नियर की पार्टी एक छोटी पार्टी है आ, कोई उनका अभी तक पॉलिटिकल कैपिटल बड़ा नहीं है आ, लेकिन आ, वो इतने मैटर नहीं करते जितनी मैटर आवाम करती है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एनडीपी भी प्रो immigration है खुली पॉलिसी जस्टिन ट्रूडो भी अपेरेंटली खुली पॉलिसी है कंजर्वेटिव पार्टी भी खुली पॉलिसी है मगर चूंकि लिबरल सरकार में है तो अब लिबरल ने शिकंजा कसना शुरू किया है immigration की इस पॉलिसी पे। लेकिन अवाम जो है ना अवाम कैनेडियन अवाम की अक्सरियत वो अब खिलाफ हो गए हैं।
वो अब आवाज़ उठा रहे हैं, हालांकि उनके पास कोई बड़ी पार्टी उनके साथ खड़ी नहीं है। अब ट्रूडो को लग रहा है कि अगले साल इलेक्शन में वो कहाँ जाएगा, क्योंकि उसकी मुखालफत बहुत बढ़ गई है। कंजर्वेटिव immigration के ख़िलाफ़ नहीं बोल रहे, वो चाह रहे हैं कि भाई कहीं दूसरी कम्युनिटीज़ के जो वोट आने का चांस है वो कहीं ख़त्म ना हो जाए। लेकिन अवाम अपने तौर पर अब Canada की अवाम यानी बेजार हो गई है और यहाँ पे भी अब यूरोप की तरह एक तरह से रिएक्शन शदीद बिल्ट होना शुरू हो गया है कि भाई ये immigration is not acceptable to that extent.
चलिए, तो इस सूरत हाल के अंदर आप Canada में इमिग्रेंट्स के मुस्तकबिल के साथ साथ Canada की पॉलिटिक्स के फ्यूचर को कैसा देखते हैं?
देखिए, Canada की जो पॉलिटिक्स है उसका फ्यूचर जो अगले साल अगर इलेक्शन वक्त पे होते हैं, अगरचे अपोजिशन ये मुतालबा कर रही है जस्टिन ट्रूडो से और जगमीत दोनों से कि भाई इलेक्शन को जल्दी कॉल किया जाए, और कंजर्वेटिव के लीडर पियर पोलिवर तो यहाँ तक कह रहे हैं कि मैं जब भी मुझे महसूस हुआ कि मैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला सकता हूँ प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो के ख़िलाफ़ पार्लियामेंट के अंदर तो वो मैं लाऊंगा। लेकिन जाहिर है पियर पोलिवर भी ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तब तक नहीं ला सकते जब तक जगमीत मुकम्मल तौर पर साथ नहीं छोड़ता जस्टिन ट्रूडो का। उसने ऐलान तो कर दिया है, लेकिन हो सकता है वो ऐलान करने के बावजूद, साथ छोड़ने के बावजूद वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के मौका पे वो ट्रूडो को वोट दे दे, इस बात का भी इम्कान है। अब एक और चौथी पार्टी है, वो भी पार्लियामेंट में उसके भी अच्छे वोट हैं, I mean in terms of seats, वो है ब्लॉक क्यूबिकॉस। अब ब्लॉक क्यूबिकॉस जो है वो कितना मिलता है कंजर्वेटिव पार्टी के साथ, ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। तो Canada में जो फ्यूचर है इस वक्त इलेक्शन का या पॉलिटिक्स का, वो 19-20 के साथ, 19-20 के फ़र्क के साथ वही रहेगा। यानी अगर तो आज इलेक्शन होते हैं तो लिबरल हार जाएंगे, कंजर्वेटिव जीत जाएंगे, जो पोल्स बताते हैं। अगर ये छः महीने बाद या साल बाद होते हैं तो तब भी आज के दिन तो यही महसूस होता है कि ट्रूडो ने इतनी मकबूलियत खोई हुई है, शायद ये इलेक्शन हार जाए अगला। लेकिन कोई पता नहीं कि ट्रूडो किस तरह के ऐलान करता है, आवाम को किस तरह की जो है सहूलतें देने का ऐलान करता है, जो कि पॉलिटिक्स में होता है। तो हाँ, गिम्बिट्स भी हैं और ये ये पॉलिटिक्स का हिस्सा है।
गिम्बिट्स, पॉलिटिकल गिम्बिट्स,
तो अब ये कुछ कह नहीं सकते क्या होगा फ्यूचर। लेकिन अगर आज के दिन की जो सेंटिमेंट्स हैं आवाम के, उस पर अगर हम बेस करते हुए Canada के पॉलिटिकल फ्यूचर का अंदाज़ा लगाना चाहें तो ये है कि लिबरल अगला इलेक्शन हारते नज़र आ रहे हैं, कंजर्वेटिव जीतेंगे। अगर कंजर्वेटिव जीतते हैं आज की पोल्स के मुताबिक या आज के सेंटीमेंट्स के मुताबिक, तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि कंजर्वेटिव एग्जैक्टली वही करेंगे जो Canada की आवाम की अक्सरियत चाहती है। ये जो है Canada की आवाम का जो मुस्तकबिल है वो अभी तो खुडे लाइन लगा हुआ है। नो वन इज़ श्योर कि भाई Canada की आवाम बेचारी जो चाहती है एग्जैक्टली वही होगा, चाहे अगले इलेक्शन में लिबरल जीतें या कंजर्वेटिव जीतें।
यानी पॉलिटिकल सक्सेस एक मुख्तलिफ एरिया है और social reforms and social work, systematic work is different. So आज का बिला तकल्लुफ़ शो मेरे और Tahir Gora के साथ देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पैट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के जरिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.